जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर एक बार बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है आप सभी का। आज हम बात करेंगे कुंभ राशि के बारे में। कुंभ राशि के राशिफल की चर्चा करेंगे और अंत में उपाय की चर्चा भी करेंगे, इसलिए वीडियो को पूरा अंत तक देखें व सुनें, तभी आप कुंभ राशि वालों के राशिफल की पूरी जानकारी प्राप्त कर पाएंगे। ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है, यानी मून साइन पर। जिन लोगों को अपनी राशि नहीं पता है वो लोग अपनी जन्म कुंडली में ये देख लें कि चंद्रमा उनकी किस राशि में है। जिस राशि में चंद्रमा है वही उनकी राशि है। जिनके पास जन्म कुंडली नहीं है वो अपने नाम के पहले अक्षर से अपनी नाम राशि जान सकते हैं और ये राशिफल अपनी नाम राशि से देख व सुन सकते हैं। और कौन-कौन से अक्षर कुंभ राशि में आते हैं वो आप वीडियो में देख सकते हैं और अपनी राशि जान सकते हैं। तो चलिए मित्रों शुरू करते हैं। पहले चंद्रमा का गोचर जान लेते हैं। तो 11 फरवरी को चंद्रमा वृषभ राशि में रहेंगे और वृषभ राशि में सायं को पाँच बजकर छह मिनट तक रहेंगे। तो सायं काल पाँच बजकर छह मिनट तक जो चंद्रमा के गोचर के परिणाम होंगे वो आपको थोड़ा माता के स्वास्थ्य का ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि चौथे भाव में चंद्रमा का गोचर होगा। वहां पर राहु का गोचर पहले से है, केतु की दृष्टि है, वृषभ राशि है, तो माता के स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा। माता से वाद विवाद से बचना है, परिवार के सदस्यों से वाद विवाद से बचना है। मन में तनाव देखने को मिल सकता है, थोड़ा सा मन में असंतुलन देखने को मिल सकता है। माता से विरोध बिल्कुल ना करें, मानसिक तनाव और क्रोध में अपना काम ना बिगाड़ें, इस बात का ध्यान रखें। बाकी आपका पैतृक संपत्ति में अगर कोई कार्य है तो उसमें लाभ देखने को मिल सकता है। और सायंकाल पाँच बजकर छह मिनट के बाद चंद्रमा मिथुन राशि में प्रवेश कर जाएंगे, पंचम भाव में प्रवेश कर जाएंगे। और यहाँ पर चंद्रमा 12 और 13 फरवरी को भी रहेंगे, यानी कुंभ राशि वालों के 11 फरवरी को पाँच बजकर छह मिनट सायंकाल से लेकर 12 और 13 फरवरी को भी चंद्रमा मिथुन राशि में रहेंगे, यानी पंचम भाव में रहेंगे। पंचम भाव में रहेंगे तो शिक्षा के लिए शिक्षा में सफलता मिलेगी और आपके प्रेम संबंधों में भी सफलता मिलेगी। बस आपको ध्यान ये रखना है कि आपको अपने साथी से यानी आपके प्रेमी या प्रेमिका से वाद विवाद से बचना है, संतान से वाद विवाद नहीं करना है। बाकी संतान को शिक्षा में सफलता मिलेगी और आपको भी शिक्षा में सफलता मिलेगी। स्वास्थ्य के मामले में पेट से संबंधित अगर कोई स्वास्थ्य समस्या है तो उसका ध्यान रखना पड़ेगा। थोड़ा बहुत तनाव देखने को मिल सकता है, आलस देखने को मिल सकता है, थोड़ा बहुत आप निराश रह सकते हैं। इस तरह के कुछ परिणाम देखने को मिल सकते हैं ग्यारह, बारह और तेरह फरवरी को।
चौदह और पंद्रह फरवरी को चंद्रमा कर्क राशि में रहेंगे और चंद्रमा कर्क राशि के स्वामी भी हैं और कुंभ राशि वालों के छठे भाव में कर्क राशि है और चंद्रमा का गोचर भी वहां पर होगा। ऋण रोग शत्रु का भाव है और चंद्रमा का छठे भाव में गोचर अच्छे परिणाम देता है। तो अगर आपको कोई स्वास्थ्य समस्या चल रही थी दो चार दिनों से छोटी मोटी, तो उससे आपको मुक्ति मिल जाएगी। अगर कोई गंभीर स्वास्थ्य समस्या पहले से चल रही थी तो उसमें आपको आराम मिलेगा या फिर आपको रोग मुक्ति मिल सकती है, आरोग्य लाभ हो सकता है। साहसी रहेंगे, पराक्रमी रहेंगे, धन के मामले में कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी आपको। आपको चौदह और पंद्रह फरवरी को, चौदह और पंद्रह फरवरी को धन के मामले में आपके सारे कार्य पूरे हो जाएंगे और शत्रु आप पर हावी नहीं हो पाएंगे, क्योंकि आपके राशि स्वामी का गोचर भी बारहवें भाव में है और राशि स्वामी का गोचर बारहवें भाव में है तो उनकी दृष्टि भी रहेगी छठे भाव पर और छठे भाव के स्वामी का गोचर छठे भाव में है, ऋण रोग शत्रु के भाव में है, तो आपको ऋण के मामले में अगर कोई लोन वगैरह आपने अप्लाई कर रखा है तो उसके लिए आप कोशिश करके देख सकते हैं। हो सकता है या कि आपका चौदह या पंद्रह फरवरी को उसका पास हो जाए और रोग के मामले में आपको लाभ होगा और शत्रु आपका आप पर बिल्कुल भी हावी नहीं रह पाएंगे चौदह और पंद्रह फरवरी को। कुछ इस तरह के परिणाम देखने को आपको मिल सकते हैं। और सोलह फरवरी को भी चंद्रमा दिन में तीन बजकर चौदह मिनट तक कर्क राशि में ही रहेंगे, तो चौदह और पंद्रह फरवरी वाले परिणाम ही आपको दोपहर तीन बजकर चौदह मिनट तक देखने को मिलेंगे सोलह फरवरी को। और उसके बाद चंद्रमा का गोचर सिंह राशि में हो जाएगा तीन बजकर चौदह मिनट के बाद सोलह फरवरी को। सिंह राशि आपके सप्तम भाव में है और सिंह राशि के स्वामी सूर्य हैं, सप्तम भाव में चंद्रमा का गोचर होगा तो धन के मामले में आपको लाभ होगा, धन धान्य के लिए अच्छा रहेगा, मान सम्मान मिलेगा, सफलता मिलेगी, पत्नी से लाभ मिलेगा। अगर आपके पति या पत्नी कोई व्यापार कारोबार या नौकरी करते हैं तो उनसे लाभ देखने को मिल सकता है, व्यापारिक पार्टनर से लाभ देखने को मिल सकता है, व्यापार कारोबार में सफलता मिलेगी और आपके व्यापारिक पार्टनर के साथ संबंध अच्छे रहेंगे, आपके जीवन साथी के साथ संबंध अच्छे रहेंगे। अगर प्रेमी प्रेमिका हैं तो उनके साथ भी संबंध अच्छे रहेंगे, यानी आपके जो भी पार्टनरशिप के कार्य हैं वो बहुत अच्छे से चलेंगे सोलह फरवरी को तीन बजकर चौदह मिनट के बाद। और सत्रह और अठारह फरवरी को भी चंद्रमा सिंह राशि में ही रहेंगे। तो ये परिणाम जो मैं बोल रहा हूँ सोलह फरवरी को तीन बजकर चौदह मिनट के बाद सत्रह और अठारह फरवरी तक ये परिणाम आपको मिलेंगे देखने को, तो ये परिणाम अच्छे रहेंगे। सप्तम भाव में गोचर होगा, व्यापार कारोबार में लाभ होगा, नौकरी में अगर आप कर रहे हैं तो आपके बॉस के साथ संबंध अच्छे होंगे, सहकर्मियों का साथ मिलेगा, व्यापार कारोबार में आपके ग्राहकों का साथ आपको मिलेगा, व्यापारियों का साथ आपको मिलेगा। और अपने बॉस से बेकार की व्यर्थ की बातें ना करें, इस बात का ध्यान रखें। और व्यापार कारोबार है तो उसमें भी व्यर्थ की बातों को लेकर वाद विवाद ना करें, ना अपनी पत्नी या पति से बात वाद विवाद करें, ना अपने जीवन साथी से, से करें, ना अपने व्यापारिक पार्टनर से करें।
इस बात का ध्यान रखें तो आपको परिणाम अच्छे देखने को मिलेंगे 16 फरवरी को तीन बजकर चौदह मिनट से लेकर 17 और 18 फरवरी को। यहाँ पर गुरु की दृष्टि भी रहेगी, इसलिए आपको व्यापार कारोबार में और धन के मामले में, आय के मामले में अच्छा ही जाने वाला है। तो 19 और 20 फरवरी को चंद्रमा का कन्या राशि में गोचर होगा। कन्या राशि अष्टम भाव है। अष्टम भाव में चंद्रमा के गोचर के परिणाम उतने अच्छे नहीं मिलेंगे। अष्टम भाव में चंद्रमा के गोचर के परिणाम आपको सामान्य से कमजोर भी देखने को मिल सकते हैं और सामान्य भी मिल सकते हैं, बहुत अच्छे परिणाम नहीं मिलेंगे। और आपको ससुराल पक्ष से वाद विवाद से बचना है, इस बात का ध्यान रखना है। विशेष अचानक लाभ और अचानक हानि के योग बने रहेंगे। और अगर आपको स्वास्थ्य में किडनी से संबंधित कोई समस्या है तो उसका ध्यान रखना है। अष्टम भाव में गोचर है तो भूमि से जुड़े हुए कारोबार, यानी भूमि से नीचे की चीज़ों का, यानी भूमि से नीचे जो माइंस है, पेट्रोलियम, केमिकल या आपका कोई बिल्डिंग मटेरियल से रिलेटेड कार्य है तो इनमें आपको सफलता देखने को मिलेगी। और अगर आप कोई आध्यात्मिक कार्य करते हैं, कोई रिसर्च करते हैं तो इसमें भी आपको सफलता देखने को मिलेगी। तो इस तरह के कुछ परिणाम देखने को मिलेंगे और अचानक लाभ और अचानक हानि के योग तो बने ही रहेंगे, इस बात का ध्यान रखना है। तो इस तरह के परिणाम 19 और 20 फरवरी को देखने को मिल सकते हैं। आप अपनी दिनचर्या से बोर हो सकते हैं, जिसके कारण आपका मन रोजाना के कार्यों से कुछ अलग करने का कर सकता है। ऐसे में आपको सलाह दी जाती है कि कुछ खेल कूद जैसी गतिविधियों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। आप अपने जीवन में नयापन ला सकते हैं, क्योंकि इससे आपको खुद को स्वस्थ रखने के साथ साथ अपनी रचनात्मक क्षमता में भी सुधार लाने में मदद मिलेगी। इस सप्ताह अगर आप विदेश से जुड़ा हुआ कोई व्यापार कारोबार करते हैं तो आपको कई नए स्रोतों से जुड़ने और उनसे धन कमाने के मौके मिल सकते हैं। सफलता मिलने की संभावना बनी रहेगी। इसके लिए आपको शुरुआत से ही तैयार रहना पड़ेगा, सही रणनीति अपनाने की जरूरत होगी। और इस सप्ताह आपको ये बात समझने की भी जरूरत होगी कि शायद ही कोई ऐसा घर होगा जहां कोई परिवार के सदस्यों के बीच मतभेद नहीं होते हैं, वो तो होते ही हैं। इसलिए परिवार के सदस्यों के साथ तालमेल बनाकर चलें, मतभेदों से दूर रहें, कोई भी मतभेद घर में ना हो, इस बात का ध्यान रखें। अन्यथा आप खुद को दूसरों के बीच हास्य का पात्र बना सकते हैं, जिससे आपके ही मानसिक तनाव में बढ़ोतरी होने की संभावना बनी रहेगी। कार्यस्थल पर भी वो सभी लोग जो आपकी सफलता के आड़े आ रहे हैं, वे आपकी आंखों के सामने ही आपको दिखेंगे, नीचे की ओर खिसकते हुए दिखाई देंगे, जिससे आपके मनोबल में वृद्धि के साथ साथ आपका आत्मविश्वास भी बढ़ेगा और आप पहले से अधिक तेजी के साथ हर कार्य को पूरा करने की ओर प्रयास कर पाएंगे। ये समय छात्रों के लिए महत्वपूर्ण रहने वाला है। आपका और आपके परिवार का समाज में मान सम्मान बढ़ेगा। कुल मिलाकर ये सप्ताह अच्छा ही जाने वाला है।
चलिए उपाय की बात कर लेते हैं। उपाय की बात करें तो आपको हर शनिवार के दिन काली गाय को घी से चुपड़ी हुई रोटी नियमित रूप से खिलाना चाहिए और शनि स्त्रोत का शनिवार के दिन आप नियमित रूप से पाठ भी कर सकते हैं। कौए, कुत्तों और गाय को प्रतिदिन रोटी खिलाएं, काली गाय की सेवा करें और अंधे अपंगों, सेवकों और सफाई कर्मियों से अच्छा व्यवहार रखें। इनको कभी-कभी भोजन का आप दान भी दे सकते हैं, इससे भी आपको लाभ मिलेगा। और शनि देव की कृपा पाने के लिए अपने माता-पिता का सम्मान और उनकी सेवा अवश्य करें। अगर आप अपने माता-पिता से दूर रहते हैं तो आप उनसे बात करके उनका आशीर्वाद ले सकते हैं और चाहें आप तो हनुमान मंदिर जाकर हनुमान जी की पूजा उपासना कर सकते हैं, हनुमान चालीसा का पाठ कर सकते हैं, सुंदरकांड का पाठ कर सकते हैं, इससे भी आपको लाभ मिलेगा। और हनुमान मंदिर में आप बूंदी का प्रसाद चढ़ाकर उसे गरीबों में बांटें तो इससे भी आपको लाभ मिलेगा। तो मित्रों, आज मैंने आपसे कुंभ राशि वालों के राशिफल के बारे में कुछ चर्चा की। ये राशिफल सामान्य राशिफल है, ये सभी जातकों पर पूर्ण रूप से प्रभावी होगा ऐसा बिल्कुल भी संभव नहीं है, क्योंकि आपकी जन्म कुंडली में ग्रहों की स्थिति और आपकी वर्तमान दशा और अंतर्दशा और फिर ग्रहों के गोचर की स्थिति, इन सभी बातों पर बहुत कुछ निर्भर करता है। आप सभी स्वस्थ रहें, आयुष्मान रहें, धनवान रहें, ऐसी मेरी श्री कृष्ण भगवान से प्रार्थना है। जय श्री कृष्ण।